मित्रों नमस्कार। Parameter of law के इस चैनल में मैं आपका मित्र रिटायर्ड जज अशोक शर्मा आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज मैं इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 के अंदर कौन कौन से ऐसे relevant facts होते हैं जिनकी एविडेंशियरी वैल्यू होती है, तो evidentiary value of all the relevant facts के बारे में बताने जा रहा हूं। सबसे पहले होस्टाइल विटनेस क्या होता है, चाइल्ड विटनेस क्या होता है और confession क्या होता है, इन तीनों बातों को मैं इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, वीडियो को एस्केप ना करें। वीडियो में बताई गई सामग्री आपके काफ़ी काम की है और वीडियो तभी समझ में आएगा जब आप इसे पूरा देखेंगे। तो <clears throat> सबसे पहले होस्टाइल विटनेस, जब भी प्रोसिक्यूशन यानी अभियोजन का कोई भी मामला जो अपराध से संबंधित है उसके अंदर अभियोजन उस गवाह को न्यायालय के माध्यम से बुलाता है गवाही के लिए। कोर्ट में वो एविडेंस देने के लिए आता है और खुदा न खास्ते चाहे वो फरियादी हो, आई विटनेस हो या अन्य कोई गवाह हो, यदि वो प्रोसिक्यूशन या अभियोजन की जो स्टोरी है उसका समर्थन नहीं करता है तो उसको होस्टाइल विटनेस कहा जाता है। इंडियन एविडेंस एक्ट के सेक्शन 154 में 1872 के में ये होस्टाइल विटनेस बताया गया, जिसे पक्षद्रोही, पक्ष विरोधी भी कहा जा सकता है। अगर विटनेस को प्रोसिक्यूशन ने एग्जामिनेशन के लिए बुलाया है तो मोस्टली एग्जामिनेशन इन चीफ अर्थात जिसे मुख्य परीक्षण कहा जाता है, वो प्रोसिक्यूटर के द्वारा, एपीपी के द्वारा, जीपी के द्वारा कोर्ट में कराया जाता है। ओन विटनेस अगर <clears throat> prosecution story का समर्थन नहीं करता है, चाहे वो फरियादी हो, आई विटनेस हो या अन्य कोई गवाह है, जब्ती गवाह है, कोई है, तो न्यायालय की अनुमति से न्यायालय से प्रोसिक्यूटर या जीपी या एपीपी जो भी है वो कोर्ट से ये परमिशन मांगता है कि साहब ये हमारे अभियोजन के मामले का समर्थन नहीं कर रहा है, इसको होस्टाइल डिक्लेयर किया जाए, हमें परमिशन दी जाए। और उस विटनेस से फिर वो क्रॉस एग्जामिनेशन में लीडिंग क्वेश्चन जो उसके आंसर को सुझाता है, जिसे सूचक प्रश्न कहा जाता है, वो होस्टाइल डिक्लेयर करके क्रॉस में डायरेक्ट सवाल करते हैं। क्वेश्चन the court में इन his discretion, court का ये विवेक है कि वो होस्टाइल करने की, डिक्लेयर करने की अनुमति दे अथवा ना दे। तो होस्टाइल विटनेस जो विटनेसेस न्यायालय के समक्ष प्रोसिक्यूशन की स्टोरी के लिए बुलाया गया और वो समर्थन नहीं करता है, ऐसा विटनेस होस्टाइल विटनेस कहलाता है। कोर्ट में वो अगर सच नहीं बोल रहा है, कुछ भी नहीं बता रहा है, तो प्रोसिक्यूशन न्यायालय की अनुमति से उसे होस्टाइल डिक्लेयर करता है और उसके स्टेटमेंट को, होस्टाइल विटनेस के स्टेटमेंट को फिर वो rely on any part of the evidence of such witness declare करने के बाद ऐसी एविडेंस लाता है और क्रॉस में कि कुछ उसकी सत्यता पता लगे। कई बार गवाह ढीठ किस्म का होता है, वो कुछ नहीं बोलता है। मीना गोपाल कृष्णा का एक versus state of Mudaliar versus state of Maharashtra AIR 1993 supreme court में ये कहा गया है कि जब उसको होस्टाइल डिक्लेयर विटनेस को प्रोसिक्यूशन ने कर लिया है, उसकी evidentiary value कोरेबरेटेड उसको किया जाता है, कोरोबरेटेड पीस ऑफ एविडेंस है कि नहीं, रिलायबल होस्टाइल विटनेस है कि नहीं, पार्शियली उसको आप रिलायबल मान सकते हैं अगर कोई ऐसा फैक्ट आ जाता है तो। ये विटनेस is not, witness को लेकिन कहीं डिफाइन नहीं किया गया है इंडियन एविडेंस एक्ट में। अब आते हैं अपन चाइल्ड विटनेस पे। चाइल्ड यानी बच्चा, बच्चे की जब गवाही होती है, it is not defined in evidence act anybody 18 साल से, एनीबडी वर्ड है उसमें, 18 साल से छोटा बच्चा हो सकता है, 12 साल का हो सकता है, और छोटा हो सकता है 5 साल का। तो witnesses who provide valuable information which helps the court decide the guilt. अपराध को प्रमाणित पाने में उस गवाह का जो बच्चा है कितनी वैल्यूएबल उसकी इंपॉर्टेंस है, एविडेंशियरी वैल्यू है, ये कोर्ट एसेस करती है। चाइल्ड विटनेस को रिकॉग्नाइज करने के लिए सेक्शन 118 में दिया गया है, any person can be a witness, कोई भी व्यक्ति विटनेस या गवाह के रूप में हो सकता है in the court of law as long as comprehend the question to them. उससे जो प्रश्न किया गया है वो उसको समझ रहा है, प्रोवाइड रेशनेबल, उसका रेशनेबल आंसर दे रहा है टू those question जो उससे कोर्ट पूछ रही है। एविडेंस में उसको ओथ दिलाए जाने का बच्चे को प्रोविजन नहीं है। बच्चा जो 12 साल से छोटा है या 5 साल का है, वो according to oath act के सेक्शन 4(1) में उसको वो एविडेंस कायदे से ओथ पर नहीं दे सकता है। तो ऐसी स्थिति में एक सुप्रीम कोर्ट का मामला Suresh versus state of UP का हुआ था, जिसमें 5 साल का बच्चा था, उसकी एविडेंस को एडमिसेबल माना गया। Able to comprehend and understand the eye witnesses testimony shall be admissible इसमें मानी गई। तो ये उसकी अंडरस्टैंडिंग क्या है, कोर्ट इसको एसेस करेगा, देखेगा परिस्थिति में कैसा गवाह बच्चा बयान दे रहा है, उसकी विश्वसनीयता है कि नहीं है, ये सारा कोर्ट के ऊपर छोड़ दिया गया है। Rameshwar versus state of Rajasthan के मामले में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने ये कहा कि इंपॉर्टेंस ऑफ ओथ को अगर वो नहीं समझ रहा है तो ये पहले उसको मजिस्ट्रेट को देखना होगा प्रॉब्लम क्या है, वो लीडिंग क्वेश्चन समझ पा रहा है कि नहीं। Child can be tutored easily, उसको आसानी से पढ़ाया जा सकता है, मैनिपुलेशन इजीली पॉसिबल है उसमें। ऐसी स्थिति में कोर्ट का ये डिस्क्रिप्शन है और कोर्ट ये देखेगा, एसेस करेगा कि वो कॉम्पिटेंट विटनेस के रूप में उस प्रश्न को समझ रहा है, कहीं वो ट्यूटर्ड तो नहीं है, लीडिंग क्वेश्चन को समझ रहा है कि नहीं। Child should be able to differentiate what is right और what is wrong. बच्चे को ये समझना चाहिए क्या चीज सही है और क्या गलत है। He must understand the truth, वो सत्यता को समझे। This is the, ये कोर्ट की बाउंडन ड्यूटी है कि वो ये देखे, कोर्ट का जज या न्यायाधीश जो भी है, चाइल्ड विटनेस है सफिशिएंट, उसमें इंटेलिजेंस है कि नहीं है, समझ रहा है कि नहीं है, नॉर्मल क्वेश्चन पूछने पर क्या जवाब दे रहा है, तो ये मजिस्ट्रेट के डिस्क्रिप्शन पर रखा गया एविडेंशियरी वैल्यू का, किसका, चाइल्ड के मामले में। State of MP versus Ramesh के मामले में ये कहा गया कि चाइल्ड विटनेस में रिक्वायर कॉरोबोरेशन, अन्य जो साक्षी हो रहे हैं उनसे उसका कॉरोबोरेशन भी होना चाहिए, तभी उसकी जो चाइल्ड की विटनेस की जो इम्पोर्टेंस है या जो भी उसने एविडेंस दी है वो कोरेबोरेटेड हो रही है कि नहीं, तब वो विश्वसनीय मानी जाएगी। Satyanarayan versus state of Karnataka में ये रूल नहीं है कि कोरेबोरेशन कराना जरूरी है, ये कहा गया था। मजिस्ट्रेट को ये देखना है, it's depend upon the case to case, ये प्रत्येक प्रकरण की परिस्थिति पर निर्भर करती है। एक अन्य और मामला इसी से संबंधित था जिसमें चाइल्ड साइकोलॉजिकली काउंसलर की सहायता चाहे तो कोर्ट ले सकती है। तो कन्फेशन के बारे में अब मैं बताता हूं। कन्फेशन जिसे संस्वीकृति कहा जाता है, इंडियन एविडेंस एक्ट में तीन तरह की संस्वीकृति बताई गई है। एक तो कन्फेशन बिफोर the magistrate होता है, given to the magistrate section 164 CrPC के अंतर्गत। इसमें मजिस्ट्रेट उसको समझा देता है कि जो भी आप बात बताएंगे वो आपके विरुद्ध प्रयोग लाई जा सकती है, और वो न्यायालय में कलमबंद बयान जिसे बोला जाता है कन्फेशन, उसका एक्यूज्ड वगैरह का रिकॉर्ड करते हैं। दूसरा है confession given to the police officer, ये सेक्शन 25 इंडियन एविडेंस एक्ट के तहत पुलिस वाले उसका कन्फेशन लेते हैं। और एक एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन, जो कोर्ट रूम के बाहर किसी व्यक्ति ने ये बताया कि उसने दोस्त को ऐसा बताया कि मैंने ऐसा ऐसा अपराध किया है, तो यह एक्स्ट्रा जुडिशियल कन्फेशन होता है। तो मैंने इस वीडियो में आपको evidentiary value of all the relevant facts के बारे में संक्षेप में बताया। वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अच्छा लगा हो तो, और अपने मित्रों दोस्तों को भेजिए। एक और अनुरोध, मेरी धर्मपत्नी श्रीमती अर्चना शर्मा का भी यूट्यूब पर एक चैनल अर्चना RTF के नाम से, कृपया उस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इस वीडियो में यहीं तक। मैं आपका मित्र रिटायर्ड जज शर्मा छोटी छोटी जानकारियाँ वीडियोस के माध्यम से आपके समक्ष ला रहा हूँ। चैनल से जुड़े रहिए। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो कृपया सब्सक्राइब कर लें। 38,000 के करीब मेरे सब्सक्राइबर हो चुके हैं। मैं हृदय से, तहे दिल से आपका आभारी हूँ। धन्यवाद। इस वीडियो में यहीं तक। नमस्कार।